हेलो मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हो आप सब? मेहनत कर रहे हो, अपने गोल्स की तरफ आगे बढ़ रहे हो, neet की डेट आ चुकी है। उम्मीद करती हूं कि आप सब मेहनत करते जा रहे होंगे। दिन रात आपको एक करनी है अपने काम में, लेकिन स्मार्ट वर्क से। स्मार्ट वर्क कर रहे होंगे, हर चीजें टाइम पर प्रॉपरली कंप्लीट रहनी चाहिए। आपकी मैम बीच में तीन चार दिन नई वीडियो अपलोड कर पाई थी क्योंकि उनकी हेल्थ कंडीशन सही नहीं थी। अब आपकी मैम दुगनी तेजी से वापस आई हैं और आपको एक नई उड़ान के लिए तैयार करेंगी। आपको पता है, मैंने बताया था कि मई तक neet हो जाएगा, डेट आ चुकी है और अब आपके पास कुछ महीने बचे हैं जिसमें आपको दुगनी तेजी से काम करना है, स्मार्ट वर्क करके neet AIIMS लेना है, क्योंकि हमारा मिशन क्या है, मेहनत है तो AIIMS है। हमने कल बायोमोलिक्यूल शुरू किया था। Biomolecules का फर्स्ट लेक्चर होपफुली आप सबने देखा होगा और आप सबको समझ भी आया होगा। आप बने रहिएगा वीडियो में एंड तक उस एक प्यारे से पॉइंट के लिए जो आपको neet में बाकी बच्चों से अलग साबित करेगा। मेरे साथ बने रहिए, ज्यादा टाइम आपका वेस्ट नहीं करेंगे क्योंकि अब हमारे पास टाइम नहीं है, अब हमें दुगनी तेजी से काम करना है। चलिए तो चैप्टर में आगे चलते हैं और जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज सब्सक्राइब कर लें, because बहुत बहुत सुंदर कॉन्सेप्ट लेक्चर आपके लिए और भी ज्यादा सीरीज आने वाली है। आपको AIIMS तक पहुंचाना है और उसके लिए मैं मेहनत कर रही हूँ। आपके लिए आपके चैनल पर वीडियोस आएंगी, मेहनत हो रही है, प्लीज उसको सब्सक्राइब करें। वीडियो में आगे चलते हैं। ये वाला पार्ट हम कर चुके हैं। हमने पिछला क्या देखा था कि कॉम्पोजिशन क्या है, आपकी एलिमेंट्स की कॉम्पोजिशन क्या है अर्थ क्रस्ट में, ह्यूमन बॉडी में, और जो एलिमेंट्स हैं वो किस तरह से हेल्पफुल हैं। हमने शुरू करना है aminoacid. बेसिक चीजें आपकी हो चुकी हैं, अब आते हैं aminoacid से। Aminoacid, aminoacid से आप क्या समझते हैं? मतलब ये पानी में घुल जाएगा या नहीं घुलेगा। अच्छा, अगर aminoacid और लिपिड लिखा है तो लिपिड और aminoacid में से वाटर सॉल्युबल कौन सा है और वाटर सॉल्युबल नहीं है? आपका aminoacid वाटर सॉल्युबल होता है। कैसा होता है? वाटर सॉल्युबल, मतलब कि ये पोलर कंपाउंड्स होते हैं। कैसे कंपाउंड्स होते हैं? पोलर कंपाउंड्स। ठीक है, आपको aminoacid देखना है। चलो, एक ब्लैंक पेपर लेते हैं, इसमें समझने की कोशिश करते हैं। Amino acid का जो कार्बन होता है वो कहते हैं अल्फा कार्बन। अल्फा कार्बन कैसे देखते हैं? आपके पास ये एक कार्बन है, कार्बन कैसा है? अल्फा कार्बन। कैसा है ये? Alpha carbon. ये अल्फा कार्बन क्यों है? क्योंकि इसकी जो तीन साइड हैं वो फिक्स्ड हैं, उस पे अलग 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 ग्रुप लगे हैं। एक तरफ लगा इसके सी ओ ओ एच, एक तरफ लगा इसके एन एच टू, एक तरफ लगा इसके एच। ये जो तीसरी साइड है कार्बन, चौथी साइड है कार्बन की, इस पे एक ग्रुप लगा है जो है आर। अब आप बोलोगे आर कौन सा ग्रुप है? आर कोई ग्रुप नहीं है, ये वेरिएबल आर्म है कार्बन की। वेरिएबल आर्म है, यहाँ पे आप कोई भी ग्रुप लगा सकते हैं। इसमें ग्रुप लगाते ही इसकी फिजिकल और केमिकल दोनों प्रॉपर्टीज चेंज होती हैं। आपका कौन सा Amino acid फॉर्म हो रहा है ये कौन डिसाइड करेगा? आपका R. R is variable group and decide the property of amino acid. अब मान लो आर है C O O H, C H two, C H two. इसमें आपको क्या नजर आ रहा है, किस चीज की जो मात्रा है वो ज्यादा हुई है, किसकी? सी ओ ओ एच की। सी ओ ओ एच क्या होता है? एसिड, ठीक है, एसिड बढ़ गया और बेस कम हो गया। एसिड बढ़ गया, बेस कम हो गया, तो ये कैसा Amino acid हो जाएगा? एसिडिक Amino acid. ठीक है, यही चीज देखते हैं आपका क्या कौन सा ग्रुप लगा है? एन एच टू। अब एन एच टू ग्रुप लगा है इस कार्बन के पास, इसके पास एन एच टू ग्रुप कितने हो गए? एक, दो, तो मतलब इसमें बेसिक कंटेंट ज्यादा हो गया, बेसिक ज्यादा एसिडिक कम, तो ये क्या कहलाया जाएगा? Basic amino acid. Basic amino acid. ऐसी अगर यहाँ पे न्यूट्रल ग्रुप लगा है तो ये क्या हो जाएगा? Neutral amino acid. Acidic amino acid के एग्जाम्पल ग्लूटामिक एसिड, ग्लूटामिक एसिड और एस्पार्टिक एसिड, एस्पार्टिक एसिड। आपके बेसिक Amino acid के क्या क्या एग्जाम्पल रहेंगे? बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत important example lysine and arginine. Question आया था, कैसे आया था? लाइसिन और आर्जिनिन किस टाइप के Amino acid है? बेसिक Amino acid है। क्या काम रहता है इनका? इनका काम रहता है आपका हिस्टोन प्रोटीन बनाने में, हिस्टोन प्रोटीन बनाने में। और हिस्टोन प्रोटीन क्या करते हैं आपके? डीएनए पैकेजिंग। क्या करता है हिस्टोन प्रोटीन? डीएनए पैकेजिंग करता है। समझ आया? ये चीज समझ आई? ये एक Amino acid है। Amino acid क्यों है? क्योंकि इसके पास एक एसिडिक ग्रुप है, एक बेसिक ग्रुप है, एक न्यूट्रल ग्रुप है। कार्बन इसका अल्फा कार्बन है, आर इसका वेरिएबल ग्रुप है जो डिसाइड करेगा इसकी properties. Carbon COOH, NH2, H और यहाँ पे लगा है आपका CH2OH। OH कैसा ग्रुप है? OH किसे रिप्रेजेंट करता है आपका? एल्कोहल को। किसको? एल्कोहल को। तो ये कैसा हो जाएगा? Alcoholic Amino acid. कैसा हो जाएगा ये? कैसा हो जाएगा ये? Alcoholic amino acid, alcoholic amino acid. और इस Amino acid का नाम क्या होता है? आपकी एनसीईआरटी में दिया है, मैं कुछ बाहर से नहीं करा रही हूँ। जितना इंपॉर्टेंट होगा मैं बाहर से लिखवाऊंगी, क्योंकि आपका कभी ना कभी क्वेश्चन बना होगा, मैं इसीलिए लिखवा रही हूँ। ठीक है, अभी ये जो आपका Amino acid है, कोई भी आपको Amino acid का ग्रुप दे देंगे, Amino acid दिया, आपसे पूछ लेंगे इसका नाम बता दो, दिया है ना एनसीईआरटी में। आपकी पूरी इलेवन ट्वेल्थ में अगर कहीं भी कोई भी Amino acid use हुआ है वो आपका इंपॉर्टेंट बन जाता है। इसका नाम क्या है? इसका नाम है सीरीन प्लस। सीरीन तो आपकी एनसीईआरटी में, जो आपकी एनसीईआरटी में नहीं है वो है थ्रियोनिन। क्या है? थ्रियोनिन। सीरीन और थ्रियोनिन कैसे Amino acid होते हैं? Alcoholic Amino acid. ठीक है, अब इस OH को रिप्लेस करते हैं। इस OH की जगह हम लगाएंगे S। हमने क्या लगा दिया? S। अब इसका नाम क्या रहता है? Sulphur amino acid. Sulphur amino acid. और कौन कौन से सल्फर Amino acid हम जानते हैं? हम जानते हैं Cysteine and methionine. Methionine. हम मिथियोनिन को कैसे जानते हैं? मिथियोनिन, मिथियोनिन आपका पहला Amino acid होता है हर प्रोटीन का। मार्क कर लेना, first amino acid of every protein. जब आप ट्रांसलेशन पढ़ोगे, ट्रांसलेशन में होते हैं स्टार्टिंग कोडोन और stop codon. Starting codon chain को स्टार्ट कराता है, कहां आके बाइंड होता है वो? मिथियोनिन पर। मिथियोनिन आपका पहला Amino acid होता है हर प्रोटीन का, जहां से आपकी ट्रांसलेशन शुरू होती है। ठीक है, इतना समझ आया? अब आते हैं हम कुछ और Amino acid देखते हैं। चलो यहाँ पे अब हम रिप्लेस करेंगे बेंजीन रिंग से। हमने क्या लगा दिया यहाँ पे? अब लगा दिया हमने बेंजीन रिंग। क्या लगाया? Benzene ring. Benzene ring कैसे होते हैं? एरोमेटिक कंपाउंड होते हैं। कैसे होते हैं? Aromatic compound. तो ये क्या हुआ आपका? ये आपका हुआ aromatic amino acid. Aromatic amino acid, aromatic amino acid आपको कौन कौन से पता है? एक आपको पता है टायरोसिन, ठीक है, एक आपको पता है ट्रिप्टोफैन, एक आपको पता है फिनाइल एलेनिन। फिनाइल एलेनिन। टायरोसिन कैसे पता है आपको? ये क्या बनाता है आपका? ये बनाता है आपका कैटेकोलेमाइंस। कैटेकोलेमाइंस क्या होते हैं? कैटेकोलेमाइंस आपके होते हैं इमरजेंसी हार्मोन्स। क्या होते हैं? इमरजेंसी हार्मोन्स। कौन कौन से? एपिनेफ्रिन, नॉर एपिनेफ्रिन, इसके बाद डोपामिन, ये सब क्या होते हैं? इमरजेंसी हार्मोन्स। कौन बनाता है आपका एरोमेटिक Amino acid, जिसको हम टायरोसिन बोलते हैं। ठीक है, ट्रिप्टोफैन। ट्रिप्टोफैन किसमें हेल्प करता है आपका? ऑक्सिन प्रोडक्शन में। ऑक्सिन प्रोडक्शन में हेल्प करता है। हमने ऑक्सिन वाले प्लांट ग्रोथ वाले चैप्टर में देखेंगे। आपका आते हैं फिनाइल एलेनिन। फिनाइल एलेनिन आपका Amino acid है। ये Amino acid हमने कहाँ पढ़ा है? ये हमने पढ़ा है आपका जेनेटिक्स वाले चैप्टर में। क्या है? फिनाइल कीटोन्यूरिया। फिनाइल कीटोन्यूरिया एक बीमारी थी, जिसको ये बीमारी होती है उसकी मेंटल रिटार्डेशन हो जाती है। क्यों होती है? ये जो अमीनो एसिड होता है ये बहुत ज्यादा क्वांटिटी में बढ़ जाता है। फिनाइल एलेनिन बहुत ज्यादा क्वांटिटी में बढ़ जाता है, उससे क्या होता है आपका फिनाइल कीटोनूरिया। फिनाइल एलेनिन भी क्या है? एक एरोमेटिक अमीनो एसिड है। ये चीज समझ आई? इसके बाद हम चलते हैं अगला अमीनो एसिड देखने। हमने यहां पर लगाया एक इमिनो ग्रुप। कौन सा? इमिनो ग्रुप। तो ये क्या बन जाएगा आपका? ये आपका बन जाएगा इमिनो एसिड, इमिनो एसिड बन जाएगा। ये एक तरह का अमीनो एसिड नहीं है, ये इमिनो एसिड है। इसके पास इमिनो रिंग प्रेजेंट होती है। ये सेमी एसेंशियल हिस्टामिन, हिस्टामिन की फॉर्मेशन कराता है। तो ये कौन सा इमिनो एसिड हुआ? हिस्टाडिन, हिस्टाडिन। इसी के साथ आपको समझ आया कि कैसे एक ग्रुप लग के आपका जो अमीनो एसिड है वो चेंजेस दिखाता है फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज में। ये समझ आया? आओ एनसीईआरटी देख लेते हैं। Amino acid are organic compounds containing an amino group NH2 and acidic group COOH as substituent on the same carbon, alpha carbon. Hence they are called alpha amino acid. They are substituted methanes. They, there are four substituted group occupying the four valency position. These are hydrogen, carboxyl group, amino group and a variable group, जो कि है R group. Based on the nature of R group, there are many amino acids. However, those which occur in protein are only of 20 types. Types. The R group in this proteinaceous amino acid could be hydrogen. ठीक है, ये आपका C है, ये आपका COOH है, ये आपका H है, ये है आपका NH2। ठीक है, इसने बोला कि आपका सबसे सिंपलेस्ट क्या है, यहाँ पे हाइड्रोजन लगा दिया। क्या लगा दिया यहाँ पे? हाइड्रोजन। हाइड्रोजन के लगते ही ये आपका अमीनो एसिड है जिसे हम बोलते हैं ग्लाइसिन। क्या बोलते हैं इसको? ग्लाइसिन।
ग्लाइसिन आप देख रहे हैं सबसे सिंपलेस्ट ग्रुप लगने से बना है, तो ये क्या हो जाएगा आपका simplest, simplest amino acid. Simplest amino acid कौन सा है आपका? ग्लाइसिन। ग्लाइसिन आपका क्या है? Simplest amino acid. ये कार्बन की बात करें, इस कार्बन के पास ये सेम, ये अलग है, ये अलग है, ये अलग है, बट ये दोनों सेम है, तो ये कायरल कार्बन तो नहीं हुआ, कायरल कार्बन नहीं है, तो इसका मतलब ये ऑप्टिकल, ऑप्टिकली एक्टिव भी नहीं है। अगर कायरल कार्बन प्रेजेंट होता है तो हम ग्रुप को ऑप्टिकल, हम कार्बन को ऑप्टिकली एक्टिव मानते हैं। ये सिंपलेस्ट aminoacid जो होता है ये ऑप्टिकली एक्टिव नहीं होता, ठीक है। ये हमने देख लिया, मिथाइल ग्रुप लगा है तो एलेनिन, और अगर आपका हाइड्रोक्सिल मिथाइल लगा है सीरीन, हमने अभी सीरीन बना के देखा था। Three of the twenty are shown in the figure, तीन आपके फिगर बनाए हुए हैं जो कि aminoacid है। ये कार्बन है, यहाँ पे लगा है सी ओ ओ एच, यहाँ पे लगा है एन एच टू, यहाँ पे लगा है एच और यहाँ पे लगा है C H two O H. ये वाला कार्बन आपका कायरल होगा, कायरल होगा तो ये ऑप्टिकली एक्टिव भी होगा, कायरल भी है और ऑप्टिकली एक्टिव भी है, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये ग्रुप अलग है, ये ग्रुप अलग है, ये ग्रुप अलग है और ये ग्रुप अलग है। जिसमें कार्बन के चारों ग्रुप अलग हों उसे हम कहते हैं ऑप्टिकली एक्टिव aminoacid. बात समझ आई? चलो आगे देखो। The R group in this ये हो गया था। The chemical and physical properties of amino acid are essentially of the amino, carboxyl and the R functional group. Based on number of amino and carboxylic group, the, they are acidic, glutamic acid हमने देखा, basic, lysine, neutral, valine amino acid. जो इसमें लिखे हैं वो आपके लिए हो जाता है most important amino acid. Similarly there are aromatic amino acid like tyrosine, phenyl alanine, tryptophan. Tyrosine आपका कैटेकोलामाइंस बनाने में, फिनाइल एलेनिन हमने कहाँ देखा है आपका फिनाइल कीटोनूरिया में, और ट्रिप्टोफैन हमने कहाँ देखा है आपका ऑक्सिन बनाने में। A particular property of amino acid is ionizable nature of NH2 and COH group. Hence, in solution in different pH, the structure of amino acid changes. ये आपको पूरा समझ आया? लास्ट वाली लाइन क्या कहना चाह रहा है ये बताते हैं अब आपको। ये लाइन समझते हैं।
आपको एक ये फ्लो चार्ट दिख रहा है, ठीक है, ये बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। कैसे, आप भी देखिए पहले, आपके पास इस aminoacid में पॉजिटिव चार्ज भी है और नेगेटिव चार्ज भी है। पॉजिटिव चार्ज भी है, नेगेटिव चार्ज भी है, तो ये आपका नेट चार्ज कितना है, नेट चार्ज है आपका जीरो। जब नेट चार्ज जीरो हो जाता है तो ये आपकी होती है zwitter ionic form, zwitter ionic form. और जब ये ज्विटर आयनिक फॉर्म बन रही है तो आपका आइसो इलेक्ट्रिक पॉइंट आता है, पीआई। आइसो इलेक्ट्रिक पॉइंट क्या होता है? द पीएच एट विच आपका नेट चार्ज जीरो होगा, द पीआई एट विच आपका नेट चार्ज जीरो होगा। तो आपका इसमें नेट चार्ज जीरो है, आपका इसमें नेट चार्ज जीरो नहीं है, इसमें नेट चार्ज जीरो नहीं है, दोनों आसपास जो है उसमें नेट चार्ज जीरो नहीं है। इसका मतलब आपका हर एक aminoacid का पीआई अलग होता है। आपका हर एक aminoacid का पीआई क्या होता है, अलग होता है। ये बात याद रखना, all amino acids have different isoelectric point. ये देखा हमने, इसके बाद हम यहाँ आते हैं। ये मान लो आपका, अ, एक पीएच स्केल है, तो ये क्या होगा, सेवन। जब हम इधर जाते हैं तो पीएच क्या हो जाता है, कम होता है, तो ये क्या हो जाता है, एसिडिक। और यहाँ पे जब जाते हैं तो पीएच क्या हो जाता है आपका, बेसिक। जब पीएच एसिडिक हुआ तो आपका aminoacid में से एच चूसने लगा, एच यूज में आने लगा, तो एच यूज में आने लगा, यहाँ पे एच की कमी होगी, ये हो जाएगा बेसिक aminoacid. जो पीएच है, एसिडिक पीएच है, एसिडिक पीएच में एच यूज में आएगा, है ना। एच यूज में आया तो आपका ये कैसा हो जाएगा, बेसिक, और पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा तो ये हो जाएगा बेसिक aminoacid. यहाँ पे आप देखेंगे पीएच क्या है, बेसिक, एच देगा, एच ले लिया तो यह क्या हो जाएगा, acidic amino acid. Negative sign दिख रहा है आपको, एसिड लिया गया इससे, एसिड ग्रुप तोड़ा गया तो ये क्या हो गया आपका, एसिडिक aminoacid. समझ आई बात? ये वाली जो लाइन थी आपकी डिफरेंट पीएच में डिफरेंट aminoacid बनते हैं, ये, ये थी ज्विटर आयनिक फॉर्म। आगे चलते हैं, आगे आता है lipid. Lipids are generally water insoluble. हमने देखा था वाटर इनसॉल्युबल होते हैं और aminoacid कैसे होते हैं, वाटर सॉल्युबल। तो वाटर इनसॉल्युबल है, इसका मतलब ये कैसे होंगे आपके, होंगे ये फैट सॉल्युबल, फैट सॉल्युबल और नॉन पोलर, नॉन पोलर।
They could be simple fatty acid. This could be simple fatty acid. Simple fatty acid से मतलब इसके पास कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, इसके अलावा कुछ नहीं है। A fatty acid has carboxylic group attached to an R group. The R group could be methyl, ethyl or higher number of CH2 group. 1 carbon to 19 carbon, मतलब इथाइल हो सकता है, मिथाइल हो सकता है, और जितने भी 19 कार्बन तक ग्रुप जुड़ सकते हैं वो सब जुड़ सकते हैं आपके lipids में। Palmitic acid has 16 carbon including carboxylic group. Arachidonic acid has 20 carbon including carboxylic group. Fatty acid could be, could be saturated dub-, with double bond, unsaturated with one or fatty acid could be saturated without double bond and unsaturated with one or more carbon double bond. Another simple lipid is glycerol, which is trihydroxypropane. Many lipids have both glycerol and fatty acid. ये क्या है ये देखते हैं हम। एक ब्लैंक पेज लेंगे, आपको पता है मैम को कितना पसंद है ये ब्लैंक पेज। क्या है आपके पास? फैटी एसिड। आपको पता है हाइड्रोकार्बन्स में दो होते हैं, सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स, अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन, बस उसी से रिलेट करके ही आपको पढ़ना है। फैटी एसिड भी दो तरह के होते हैं। कितने तरह के? दो तरह के। एक होता है सैचुरेटेड फैटी एसिड, दूसरा होता है आपका अनसैचुरेटेड फैटी एसिड। आपको पता है सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन में सिंगल बॉन्ड होता था, इसमें भी सैचुरेटेड फैटी एसिड में सिंगल बॉन्ड और इसमें double bond, double bond. Obvious सी बात है, सिंगल बॉन्ड है, इसका मेल्टिंग पॉइंट क्या होगा? हाई, इसका मेल्टिंग पॉइंट लो। इसके एग्जाम्पल पाल्मिटिक एसिड अभी पढ़ा हमने, पाल्मिटिक एसिड कितने कार्बन होते हैं उसमें? 16 इंक्लूडिंग कार्बोक्सिलिक ग्रुप। उसके बाद स्टीयरिक एसिड, कौन सा? स्टीयरिक एसिड। कितने carbon group including carboxylic group कितने होंगे? 18। ठीक है, एक और पढ़ा हमने रेकिटिक एसिड, रेकिडिक एसिड कितने कार्बन ग्रुप? 20। ये हमने पढ़ा। इधर आ जाओ, हमारा अनसैचुरेटेड फैटी एसिड पर ये भी कौन से होते हैं? दो तरह के होते हैं। एक होता है मूफा, एक होता है पूफा। MUFA stand for mono unsaturated fatty acid, mono unsaturated fatty acid. Mono unsaturated fatty acid में क्या होंगे? Single double bond, single double bond, single double bond. इसका एग्जाम्पल क्या है आपका? ओलिक एसिड। क्या है? ओलिक एसिड। इधर देखो फूफा क्या है? फूफा है आपका पॉली अनसैचुरेटेड फैटी एसिड। क्या है? फूफा, पॉली अनसैचुरेटेड, पॉली अनसैचुरेटेड फैटी एसिड। इसके एग्जाम्पल्स क्या हैं? इसके एग्जाम्पल्स हैं लिनोलिक एसिड, लिनोलिक एसिड, दूसरा है आपका लिनोलिनिक एसिड और तीसरा है एराकिडोनिक एसिड। इन सारे पॉली अनसैचुरेटेड फैटी एसिड में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट जो है वो है लिनोलिक, लिनोलिक एसिड। क्या है ये? Most essential fatty acid. Most essential fatty acid कौन सा है? लिनोलिक एसिड। ये ज्यादा हो जाए तो इन दोनों का फॉर्मेशन भी कर देता है। ठीक है, जरूरत किसकी आपकी? इसकी। फिर देखते हैं क्या लिख रही है एनसीईआरटी। ये हमने देख लिया पाल्मिटिक एसिड आपका सैचुरेटेड फैटी एसिड। उसके बाद हम आगे थे यहाँ पे डबल बॉन्ड देख लिया हमने। Another simple acid is glycerol which is trihydroxy propane. क्या होगा ये? ट्राई हाइड्रोक्सी प्रोपेन, प्रोपेन है, तीन कार्बन लगा दो पहले। ट्राई हाइड्रोक्सी मतलब तीन ओ एच है, तीन ओ एच लगा दिए, H two H two H two. ये आपका किसका स्ट्रक्चर है? ग्लिसरॉल का। ग्लिसरॉल का स्ट्रक्चर है ये, और जिसको हम क्या बोलते हैं? ट्राई हाइड्रोक्सी प्रोपेन। ठीक है। Many lipids have both glycerol and fatty acid. कुछ lipids के पास ग्लिसरॉल भी है और फैटी एसिड भी है। ये fatty acid esterified with glycerol. They can be monoglyceride, diglyceride and triglyceride. ये जो आपके ग्लिसरॉल और फैटी एसिड इस लिपिड में प्रेजेंट होते हैं, इसको बोलते हैं आप सिंपल, इसको बोलते हैं, इसको बोलते हैं आप true fat. True fat, true fat कैसे? आओ समझो बात को।
वो कह रहा है जब आपने फैटी एसिड और ग्लिसरॉल दोनों लिया, वो स्टेरिफाइड होके जो फैट बनाता है वो होता है ट्रू फैट, वो होता है एक सच्चा मोटापा। दो मोटापे होते हैं, एक खोखला वाला एक सच्चा वाला। ये है आपका सच्चा वाला ग्लिसरॉल। लो ग्लिसरॉल बनाए, O H, O H, O H, H two, H two, H two, ये क्या आ गया? ग्लिसरॉल। फैटी एसिड लेंगे हम, हम ले लेते हैं आपका कौन सा वाला फैटी एसिड है, ये आपका है 14, 15, 16, 16 कार्बन का है, कार्बोक्सिलिक ग्रुप को मिला के कौन सा होगा ये? Palmitic acid, palmitic fatty acid. दोनों का मिक्सचर हुआ तो क्या हुआ हमारा? डिहाइड्रेशन, एच टू हो जाएगा। डिहाइड्रेशन हुआ, एच टू हो जाएगा कहाँ से? ओ एच यहाँ से और एक एच यहाँ से, ये दोनों आपस में ज्वाइन हो जाएंगे। स्ट्रक्चर क्या बनेगा आपका? एच टू, ये क्या ज्वाइन हो जाएगा, यहाँ पे एच एक निकाल लिया है तो ये रह जाएगा सिंगल। क्या स्ट्रक्चर बनेगा आपका? ये यहाँ पे स्ट्रक्चर देख रहे हैं क्या बनेगा, यहाँ से ये ओ किसके साथ, कार्बोक्सिलिक वाले के ओ के साथ, ठीक है। यहाँ पे C H two fourteen C O O H, ये जो आपका बॉन्ड बना है इसको हम कहते हैं ईस्टर बॉन्ड। क्या बोलते हैं? Ester bond. जब हम पीछे एनसीईआरटी पढ़ रहे थे उसमें लिखा था ग्लिसरॉल और फैटी एसिड लिपिड में प्रेजेंट है। ये ग्लिसरॉल क्या करता है, फैटी एसिड को एस्टेरिफाइड कर देता है। एस्टेरिफाइड मतलब ईस्टर ग्रुप आ जाता है। तो अगर कितने ईस्टर ग्रुप आए हैं, एक, तो ये क्या होगा आपका मोनोग्लिसराइड, मोनोग्लिसराइड। यही आपका एक और ग्रुप आ जाए आर टू ग्रुप, ये हो जाएगा डाइग्लिसराइड। यहीं एक और ग्रुप लग जाए आर थ्री, तो ये हो जाएगा आपका ट्राइग्लिसराइड। समझ आया क्या कहने की कोशिश करी है एनसीईआरटी? समझ आ गया? अब आपको समझ आ गया मोनो कब है, डाई कब है, ट्राई कब है। देखते हैं हम।
मोनो कब होगी? मोनो कब होगी? जब आपके पास एक ग्लिसरॉल और एक फैटी एसिड होगा। डाइग्लिसराइड कब बनेगा आपका? जब एक ग्लिसरॉल होगा और दो फैटी एसिड होंगे। ट्राई कब बनेगा? एक ग्लिसरॉल और तीन फैटी एसिड। ये चीज समझ आई? They are, these are called fats and oil based on melting point. Oils have low melting point, हमने देख लिया gingelly oil, and hence remain oil in winter. Can you identify fat from market? कुछ भी मक्खन घी। Some lipid have phosphorus and a phosphorylated organic compound. जिन भी लिपिड के पास फॉस्फोरस है, लिपिड प्लस फॉस्फोरस, क्या होगा ये? फॉस्फोलिपिड। क्या होगा? लिपिड और, और फॉस्फोरस है तो क्या हो जाएगा? Phospholipid. These are phospholipids, they are found in cell membrane. Lecithin is one such example. Lecithin, lecithin की इंपॉर्टेंस बहुत है। लेसिथिन आपका मिलता है लंग्स में एज सर्फेक्टेंट। एज सर्फेक्टेंट क्या करता है ये सर्फेक्टेंट? आपका सरफेस एरिया इंक्रीज करता है, सरफेस एरिया इंक्रीज करता है। दूसरा ये मिलता है बाइल में, किसमें? बाइल में। और क्या कराता है ये? Emulsification of, emulsification of fat. Emulsification of fat भी कौन कराता है? Lecithin. Some tissue, specially the neutral tissue, have lipid with more complex structure. हमें इतना कॉम्प्लेक्स जाना नहीं है। इसी के साथ हमारा aminoacid खत्म होता है। ये जो आपका पार्ट था इसमें बहुत सारी चीजें थी, एनसीईआरटी ने इतनी सारी चीजें दी हुई थी लेकिन सब स्कैटर्ड थी। ये आपका मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट बनता है, हमने ये आज खत्म कर लिया। क्या होता है ग्लिसरॉल, क्या होता है एसिड, क्या होता है aminoacid, क्या होता है वेरिएबल ग्रुप, सब आपको अच्छे से पता होना चाहिए। आज के लिए हम इतना ही करेंगे। लेक्चर्स डेली आएँगे क्योंकि मैं वापस आ गई हूं आपके साथ दुगनी तेजी से मेहनत करने के लिए। आप चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। Telegram पे अभी तक मैंने आपके जो सैंपल पेपर हैं, जो आपके क्वेश्चंस हैं, जो आपके नोट्स हैं वो अपलोड नहीं किए हैं। एक दो दिन में मैं आपके नोट्स अपलोड कर दूंगी क्योंकि Telegram के लिंक में इश्यू आया था, वो रिजॉल्व हो चुका है। आप जाके Telegram ज्वाइन कर सकते हैं। मैं आपको एक दो दिन में वहां पे सब कुछ क्वेश्चन बैंक, आपका नोट्स प्रोवाइड करने वाली। Instagram पे आप मुझे ज्वाइन कर सकते हैं। लेक्चर पसंद आया है आप प्लीज लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और अपने लो-, दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। इस टाइम पे आपको खुद भी मेहनत करनी है और औरों से भी करानी है। आप जितना विद्या को आगे बांटते हैं उतनी आपकी बढ़ती है। आपको ये पसंद आया, आपको समझ आया, जिसको भी आपको लगता है कि इसकी जरूरत है आप प्लीज शेयर कीजिएगा। आज के लिए इतना ही।
कोई भी डाउट होगा आप मुझे comment section में बता सकते हैं। वीडियो में अभी तक बने रहने के लिए thank you so much, it means a lot to me. Thank you, और अपने चैनल को सपोर्ट करती रहिए। Thank you so much.